नम्षका», दोस्तों, मैं सुनिल आपका छोस्ट फ्रॉमिक, तैक का दड़का, दोस्तों, अगर आप लोग इक उन्दिस्ट्री में हैं और इक उन्दिस्ट्री में संसे पाना चाहते हैं, तो यह वीडियो आप प्लीज एंड तक देखेगा, मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा ह पर ये वीडियो में मैं कुछ ऐसी चीज़े आपको आज बताने वाला हूँ जिस से जिस तरह से आप एक business को observe कर रहे हैं या फिर identify कर रहे हैं, products को सोर्सिंग कर रहे हैं, वो पुरा नजरिया आपका बदल जाएगा, तो ये वीडियो को end तक देखेगा, यहां पर आपको कर रहे हैं, जिसके basis पर आप exactly समझ पाएंगे कि वो products को बेचना चाहिए, कि नहीं बेचना चाहिए, ठीक है, without wasting further time, मैं आपको अभी system पर ले चलता हूँ, और वहां पर मैं आपको दिखाता हूँ कि ये पूरा process जो है, वो कैसे काम करता है, और आपके लिए भी कैसे काम कर करेंगे कि जितना हो सके, आपको explain करें, बट वो tools के बिना 100% information जो है, आप तक नहीं पहुंच पाएगी, चले फिर में मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप चाहें, तो वो tools आप खरीच सकते हैं, और क्या features है वो tools के, वो भी आपको अभी screen पे देखने मिल जाएगा, तो यहां पे यह दोस्तों, तीन tools जो है, वो आज use करूँगा, मैं to identify कि कौन सा best product है, import करने के लिए, और कहां पे सबसे ज़्यादा margin मुझे मिल सकता है, एक है jungle scout, जहां से मैं product research करूँगा, कि कौन से products, ज़्यादा बिक रहे हैं, नहीं बिक रहे हैं, ठीक है, दूसरा एक tool है जो AMZ scout, जिसको शायद आप लोगोंने नहीं सुना होगा अभी तक, लेकिन वो काफी useful tool है, क्यों वो भी मैं आपको अभी explain कर दूँगा, और तीसरा है, यह import calculator, जो हम use करते हैं internally, to identify या figure out कि उसका cost कितना आएगा, ठीक है, तो यहां पे मैं step by step हर एक चीज मैं आपको समझ कर सकते हैं कि कौन से best seller products है, category wise, यहां पे आपको 100 ही दिखेंगे top selling products, उससे ज्यादा products नहीं दिखेंगे, और जो 100 top selling products होते हैं, वो mostly branded होते हैं, जहां पे आप ज्यादा margin earn नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम jungle scout use करते हैं, जहां पे हम 200 से लेके 500 ranking वाले कोई भी product हैं, उसको हम search क कर सकते हैं और identify कर सकते हैं कि उसमें हम sales कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, अब suppose कोई भी product हम, हमको search करना है कि यह product sales करने लाइक है या नहीं है, तो पहले jungle scout में हम उसका reviews देख लेंगे, research कर लेंगे कि यह product बेचने लाइक है कि नहीं है, for an example, यह है mini car trash, ठीक है, अब इसको अगर हमें suppose import करना है, या फिर देखना है कि यह product हम बेच पाएंगे कि नहीं बेच पाएंगे, तो क्या करना पड़ेगा हमको, तो यह 114 रुपीज में free delivery के साथ बेच रहा है, ठीक है, तो यही जो mini car trash bin है, अब जरूरी नहीं है कि अगर यह 114 रुपीज में बेच रहा है तो हर एक seller जो है, उतने में ही बेच रहा होगा, तो यहाँ पर मैं mini car trash bin search करूँगा, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर काफी सारे, आप देख सकते हैं, यहाँ पर listings मुझे देखने मिलेंगे, ठीक है, अब इसके नीचे यह जो आपको details दिख रही है सारी, यह आ रही है through AMG Scout extensions, ठीक है, अब देखे किसी की price 189 है, reviews 3 है, sponsored है, किसी की 114 है, 176 reviews है, यहाँ पर 249 है, price उसकी ठीक है, और reviews देखे 236 है, यहाँ पर 139 है, यहाँ पर reviews देखे 598 है, तो मतलब यहाँ पर जिनके prices जादा है, उनके भी sales आ रहे हैं, बट कितने आ रहे हैं, वो अगर आपक चेक करना है, तो यहाँ पर आपने कोई भी product search किया, category search किया, keyword डाला, उसके बाद मैं सीधा यहाँ पर click करता हूँ, तो इस particular product के, कितने sellers हैं, जो top में हैं, वो सारे listings यहाँ पर आपको देखने मिलेंगे, ठीक है, अब यहाँ पर मुझे average निकालना है, कि total sale कितना हो रहा है कितने sellers हैं, क्या है, सारा सब कुछ जो भी है, वो यहाँ से समझ में आएगा, तो देखिए, यहाँ पर इतनी listings जो है, मुझे दिखी, अब यहाँ पर अगर हम average estimated sales निकालें, तो किसी के 590 है, किसी के 220 है, 307 है, और उसके बाद किसी के भी sales यहाँ पर नहीं आ रहे हैं, ठी 36 sellers हैं, कहीं पर 40 sellers हैं, यहाँ पर 14 sellers हैं, लेकिन यहाँ पर sales नहीं दिख रहा है, तो यहाँ पर, let's say, 40 seller है, ठीकि आप यह product आपको sale करना है, या import करना है, तो आपको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, यह 139 में भी करना है, यह आपको import करना है, बेचना है, करना आती है ठीक है तो मीनी कार ट्रैश बिन तो यहां पर हमने यह सर्च किया अब सर्च करने के बाद उसके जो भी रिजल्स आएंगे उसमें आपको जरूरी नहीं है कि जो लोइस्ट प्राइज वाला है वो पहले दिखेगा तो आपको सर्च करना पड़ेगा कौन है ऐसा जो ल मिल सकता है 0.51 है यहां पर 0.7 है 0.8 है और चली हम 0.51 है तो 0.51 कंसिडर करते हैं अब हम चले आते हैं यहांपर सीधा Import Calculator पर की यहां पर 0.51 उसकी price है तो भाई बाई एर मंगवाना है तो 0.51 यहां पर दोनों तरफ हम यह डाल दियता है अब 1, preparations है आपको यह सामान मंगवाना है by air या by sea तो दोनों में आपका कितना landing cost आएगा वो हम समझ लेते हैं अब by sea मंगवाना है तो minimum one cbm आपका order होना चाहिए जहां पर सारे expenses custom duty जो है वो 11% के हिसाब से consider करें तो 11,000 something कुछ होती है यह सारे products यह सारे जो prices है उसके उपर वो custom duty लगती है उसके बाद handling fee जो है 5000 है CHFV है और उसके बाद taxes जो भी लगते हैं आपको तो इसकी price जो है आके approximately बैठ जाती है about 56 रुपीज के आसपास ठीक है अगर हम buy air की बात करें तो अगर 50 kg का cotton होता है 50 kg होता है total तो उसकी price जो है approximately बैठ जाती है 58 which is landing cost at your door including taxes ठीक है अब हम चले आते हैं यहां पर यहां पर हम product search करते हैं जो हमने अभी यह research किया था अब यहां पर हम search करेंगे कि अगर आपकी price 58 है या फिर इसके आसपास है तो कितना margin आपका बैठेगा तो यहां पर हम calculator open कर लेते हैं और price यहां पर डालते हैं 58 ओके और यह 139 में बिक रहा है तो आप देख सकते हैं 93 जो है इसकी total FBA fee है तो आप यहां पर definitely loss में जा रहे हैं ठीक है तो यह product आप नहीं बेच सकते हैं अगर आप 139 में यह products बेच रहे हैं तो आपको 100% यहां पर loss है तो अगर आप इसको let's say 159 में बेच रहे हैं तो आपको यहां पर profit हो रहा है अगर आप इसको 169 में बेच रहे हैं तो और होगा 179 में अगर आप इसको बेच रहे हैं तो ज्यादा होगा और let's say 199 में आप इसको बेच रहे हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि profit आपका 10,000 के आसपास हो रहा है अगर 276 units बिक रहे हैं अगर आपके let's say 100 units बिक रहे हैं तो यहां पर 3872 हो रहा है अब यहां पर देखिए एक CPC cost का भी option दिया गया है अगर CPC cost क्या होता है cost per click अगर आपके 100 products click होता है उसमें से 100 products जो price है cost है per click की वो अगर आप लेट से 5 रुपे consider करें ठीक है तो आपका margin जो है यहां पर देखिए कम हो गया ठीक है 5 रुपे अगर आ सा आपका margin कम हो जाता है बट ads की वज़े से आपके orders जो है वो जादा आने लगता है तो यह एक method है जिससे आप identify कर सकते हैं कि यह product आपको बेचना चाहिए कि नहीं बेचना चाहिए तो पहले तो जो है आपको competition देखना पड़ेगा तो आप इस तरह से competition भी check कर सकते हैं जो भी sellers यहां पर यह products बेच रहे हैं वो कितना stock लेकर अभी बैठे हुए हैं तो देखिए यहां पर काफी सारे sellers हैं जिन्होंने 550 का भी stock रखा हुआ है और हमें देखना है कि FBA में सिर्फ कितना stock पढ़ा हुआ है ठीक है इसी product का तो 27 है 30 है 10 है 5 है 34 है 100 है तो यह आपको help करेगा कोई भी product आपको identify करना है जहां पर sellers जादा है और FBA sellers कम है और reviews जादा है sales जादा आ रहा है तो आपको हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा कि जो seller FBA में है उसके पास quantity कितनी है क्योंकि अगर उनके पास 200 quantity है और आप यहां से 10 quantity भेज रहे हैं तो obviously आपका तब तक order न competition level जो है वो कम हो तो यहां पर एक category में आ जाते हैं car accessories ठीक है car accessories interior तो आप एक चीज़ और यहां पर देख पा रहे होंगे जब भी मैं कोई keyword यहां पर इंटर करता हूं let's say चलिए यहां पर ठाता हूं car accessories ठीक है तो यहां पर आप देखिए car accessories यहां पर searches कितने हो रहे हैं about 49,500 49,500 के आसपास search हो रहा है Amazon पर यह keyword पर तो और इस पर CPC कितना है roughly about 6.27 रुपीज पर click तो इससे भी आपको idea आ सकता है कि आपको इस पर ads run करने चाहिए कि नहीं करने चाहिए ठीक है search volume जादा है तो आपके यहां पर orders आने के भी chances जादा रहेंगे तो यहां पर हमने यह search किया है car accessories यहां पर भी बहुत सारे products आपको देखने मिलेंगे यह sponsored में आपको देखने मिल रहा है 200 रुपीज में ठीक है अब यह sponsored है और 200 पर product भी करा है और इसकी अगर आप price देखें actual price तो चलिए जेक करते हैं wireless hands car kit wireless hands car kit let me search it for you hands car kit में बहुत सारे models available है यह वाला जो है particularly four dollar काफी जादा है मुझे पता इतना rate नहीं है यहां पर 60-70 rupees के आसपास यहां पर ही मिल जाता है तो चाइना में इससे सस्ता ही होना चाहिए तो exact उसका नाम क्या है हम वो देख लेते हैं ताकि easily पता चले Bluetooth audio receiver तो उससे ज़्यादा easily होगा यहां पर ऐसा कोई मिला नहीं है लेकिन हम let's say यहां पर 0.9 dollars यहां पर consider करते हैं ठीक है तो आपकी lending cost जो है इसकी buy c अगर मंगवाएंगे तो minimum इतना आपका हो जाता है अब let's say buy air आप 20 kg का यह package मंगवा रहे हैं ओके और एक लाग का यह सामान मंगवा रहे हैं और price इसकी जो है 0.9 है तो 93 आपकी lending cost आती है मैं आपको एक rough ballpark figure बता रहा हूँ 20 kg का सामान है और 9.9 इसकी value है आपका overall 26% इस पे increase हो रहा है margin और इसकी selling price जो है वो हम देख लेते हैं अभी 200 है ठीक है 200 रुपे में यह sponsored ads में बिक रहा है अब हम इसका costing निकालते हैं और देखते हैं कि अगर आप 93 में import कर रहे हैं by air और 200 में ad लगा के भी बेच रहे हैं जैसे कि यह बेच रहे हैं तो पहले इनका sales कितना आ रहा है वो भी हम देख लेते हैं सामी का तो यहां पे हम click करेंगे क्योंकि अगर आप ads run कर रहे हैं तो sales भी सामने आना चाहिए तो FBA fees देखें यहां पे 101 दिख रही है फिर भी हम एक ब तो यहां पे हम costing निकालता है इसका अब यहां पे आपको 93 में आ रहा है 200 में अगर आप इसको बेच रहे हैं तो आपका 38 पीज अगर आप बेचते हैं पूरे महिने में तो 223 में ही आपका इतने में इतना ही profit आपको होता है तो that means कि यह जो price है यह गलत है अब यही चीज इ इंडिया में as of now available about 75 rupees के आसपास okay 75 से 70 से 75 के आसपास including taxes तो यह अगर आप 38 pieces बेचते हैं पूरे महिने में ads लगाके ads का CPC आप पकड़ लीजे 10 रुपे और यहां पे आप let's say 100 अजिम करिए 100 pieces बेचते हैं तो 2877 के आसपास profit आपका बैठता है दूसरी चीज जैसे कि मैंने आपको बताया एक चीज और एक ध्यान में रखेंगे कि competition कितना है product में तो उसको चेक करने के लिए आपको यह scout status जो है stock status वो आपको चेक करना पड़ेगा तो सामी के पास अभी भी 339 quantities पढ़ी हुई है FBA में अगर आप यह चीज भेजेंगे FBA में तो competition डबल हो जाएगा तो ज्यादा इससे फायदा आपको नहीं हो सकता ठीक है तो ऐसे बहुत सारे products है जो आप देखने जाएंगे तो बहुत सारे sellers अलड़ी बेच रहे हैं अगर आप प्राइज ज्यादा दे सकते हैं तो बेटर है अब यहाँ पर जैसे कोई keyword से हम search करते हैं तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे details आपको देखने मिलती है and which is also coming based on AMG Scout का जो extension है उसके थुरू तो यहाँ पर margin भी आपको देखने मिलता है कि margin कितना है product पे ठीक है और यह margin कौन से basis पे आता है जो उन्होंने pricing डाल रखी है उ और यह एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा यह जो product है यह वाला corex का ठीक है यह product काफी अच्छा भीक रहा है जो best seller है अब यह 197 में भीक रहा है मैंने Alibaba में भी check किया था और ऐसे बहुत सारे products हैं जो आपको best seller में दिखेंगे और बहुत अच्छे भीक रहे हैं और इ कौन सी 10 offer है कितने में भीक रहे हैं वो भी आप देख लिजे तो 125 प्लस यहां पर 65 तो 190 lowest price है अब चाइना में इसकी price जो है मैंने चेक की थी it was about 0.5 dollars same तो अगर हम 0.5 dollars यहां पर mention करते हैं ठीक है और आप 20 kilo का एक package मंगवाते हैं और let's say कि total 50,000 का सामान है ठीक है 50,000 का अस-पास आपका landing cost आता है अब 59 rupees अगर आपका landing cost आ रहा है तो यहां पर हम calculate कर लेते हैं कि इस product में आपको फाइदा होगा कि नुकसान देखिए यहां पर 58 rupees ओके आपकी landing cost है let's say 60 हम रखते हैं यहां पर FBA में अगर आप यह product भेजते हैं 60 rupees और यहां पर आप 179 में बेच pieces में आपका 2100 का profit बैठता है सारे costs इसमें add करने के बाद क्योंकि यह चोटा सा product है तो इसका weight handling charge है वो 30 rupees में जाएगा अगर उसकी weight ज्यादा है 500 gram से ज्यादा है तो obviously वो उसका weight handling charge जो है वो बढ़ जाएगा तो यह product है वैसे और भी बहुत सारे products है अगर आप देखें जै उसरे और same to same यह products बेचने वाले जो sellers हैं उनकी average price क्या है और कितना sale हो रहा है तो यह जब तक pull होता है तब तक हम यहाँ पे चले आता है तो कुछ इस तरह का है ठीक है कुछ इस तरह का समझ जाईएगा तो 0.74 के आसपास इसकी price आ रही है तो हम 0.7 लेता है क्योंकि यह model और यह model में थोड़ा सा फरक हो सकता है 88 प्लस 45 मतलब की वो बेच रहे हैं 133 रूपीज में है तो 133 रूपीज में यहाँ पे बेच रहे हैं और average price देखे 114, sorry 320 मतलब 200 के आसपास यह product बेख रहा है अब आपको calculate करना है कि इस product में आपको फाइदा हो सकता है कि नहीं हो सकत है सीधी बात है आपको सीधा यहाँ पर आना है अगर 20 किलो का सामाना मंगवा रहे है से 0.7 प्राइज है चाइना में अगर 20 किलो का सामान मंगवा रहे हैं 50,000 का सामान मंगवा रहे हैं आपकी overall 41% price यहाँ पर बढ़ जाती है और आपका landing cost जो आता है including taxes is about 81 rupees अब 81 rupees आपका landing cost आ रहा है यहाँ पर इस product का which is little high because कि हमने यहाँ पर 0.7 price इसकी consider किये और 20 किलो ही मंगवा रहे हैं और 50,000 का मंगवा रहे हैं अगर आपका 20 किलो में एक लग का सामान आ जाता है for an example तो यहाँ पर प्राइस देखिए सिधी 26% पर आ गया okay 26% instead of 41% तो हम 41% ही consider करते हैं यहाँ पर शो नहीं कर रहा है कभी कभी not anky करते हैं यहाँ पर तो यह शो नहीं कर रहा है कोई बात नहीं हम यहाँ पर उसका weight जो है वो चेक कर लेते हैं कि weight कितना है इसका weight यहाँ पर mention नहीं किया हुए that's the reason why information pull नहीं कर रहा है size में mention नहीं की हुई है तो हम यहाँ पर इ बीच रहा है ठीख है तो पर पीज पे आपको 17 रूपीस का फाइलबल है सी पर पीज है किए हैं इंची स्काउट में चेक करूगां जेक कितने हैं सेप्लाय सेंट कितने हैं टोडल कॉंप headache कितना है import calculator में check करूँगा कि मेरे import का final landing cost कितना आ रहा है ये सब कुछ okay है उसके बाद मैं इस product को import करूँगा basically ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे sellers जो है वो डरते हैं import करने से और import नहीं करना चाहते क्योंकि उनको लगता है कि कही custom में material फस जाएगा या क्या होगा और एक suggestion में आपको देना चाहूँगा दोस्तों अगर कोई भी flagship phone suppose launch होने वाला है अगले महीने या फिर कुछ दिनों के बाद तो वो flagship phones के accessories भी काफी सारे online available हो जाती है बिकनी जैसे कि new phones to be launched ठीक है अब यहाँ पर हम जाएंगे किसी भी एक website में 91 mobiles में चले जाते हैं यहाँ पर काफी सारे phones ऐसे दिखेंगे flagship phones जो launch होने वाले है तो यहाँ पर दिखेगा कब launch होने वाला है let's see upcoming mobile phones में चले जाते है तो Reliance 03 Xiaomi Mi A3 Real X Pro यह भी launch होने वाला है तो यह भी काफी अच्छा चलेगा Vivo S1 यह भी launch होने वाला है तो यह जो भी phone launch होने वाला है जब launch होने वाला है उसके पहले ही आप Alibaba में जाके उसके accessories जो होती है accessories में आपको मिल जाते है mobile covers ठीक है और scratch guard जो होते है tempered glasses जो होते है और उसको आप import कर सकते है ठीक है तो जितना आपका weight ज़्यादा रहेगा अगर 30 kg से ज़्यादा है 31 kg है तो आपका weight है charges जो है per kg वो कम हो जाएगा instead of 350 इल बिकम 305 ठीक है अगर आपका यहाँ पे value ज़्यादा है तो यहाँ पे overall cost जो है increase जो हो रही है वो कम हो जाएगी percentage तो आपको उस हिसाब से फाइदा होगा ठीक है और इसलिए ही ज़्यादा तर लोग जो है वो buy air आज मंगवा रहे है compared to buy C because यह 7 से 10 दिन के अंदर material जो है पहुंच जाता है और यहाँ पे 30 से 35 दिन आपको लग जाता है ठीक है और keyword का भी जो आपने मैंने आपको बताया keyword यह जो आपको यहाँ पे दिख रहा है वो AMG Scout या फिर जंगल Scout का नहीं है उसका extension दूसरा है तो ऐसा ना सोचीगा कि यह भी आपको उसके साथ मिल जाएगा तो यहाँ पे तीन टूल्स के मैंने बात की यहाँ पे जंगल Scout है AMG Scout है और यह Calculator है ठीक है तो यह तीन टूल जो है उससे ही आपको पूरा का पूरा control रहेगा कि कौन से products आपके चलेंगे कौन से import कर सकते हैं क्या import rate आएगा तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा यहाँ पे टूल्स बहुत important factor होता है कोई भी business को आगे बढ़ाने के लिए ठीक है research tools जो होता है मैं specifically उसकी बात कर रहा हूँ क्योंकि अगर आपको grow करना है बिजनस में तो आपको समझना जरूरी है कि आपके competitors कहां पे है कौन सी products को बेच रहे हैं कितना बेच रहे हैं कितना stock लेके बैठ है projection कितना है कितना sales हो रहा है कितना revenue generate हो रहा है और कोई भी चीज आप सीधा उठा कि अगर listing करने लगेंगे और products खरीद के आपके पास रखेंगे stock कर लेंगे और फिर नहीं बिकेगा तो आपको last में उसको loss में निकालना पड़ेगा तो ये ना हो इसके लिए ये सारा खर्चा बाद में ना हो इसके लिए थोड़ा सा खर्चा starting में करके ऐसे tools को use करके फिर इस business में आना वो ज़्यादा समझदारी वाला काम है otherwise आपको बता ही e-commerce industry में returns के losses के risk जो है वो chances जो है वो बहुत ज़्यादा रहते हैं वो कहने कि मुझे ज़रूद भी नहीं आप सब को तो बस यही कहना था और I think ये मेरा phone गिर गया भी नीचे लेकिन कुछ नहीं हुआ क्योंकि always protection रहता है so that's it दोस्तों आज के वीडियो में इतना है कहना चाहूँगा वीडियो अगर अच्छा लगा हो और आपको लग रहा है कि इसे कोई फरक पड़ेगा तो वीडियो को आप शेर भी कर सकते है अपने दोस्तों के साथ अगर आप चाहते है कि competition ना बड़े तो वीडियो को आप शेर ना करे तो भी चलेगा okay so that's it thank you take care god bless you all bye bye